अलो दोस्तों कैसे अब दोस्तों आप लोगों का स्वागत है आपके अपने ही चैनल टेक्नोटिपस पांडे जी दोस्तों कि आप भी अपनी वीडियो काइन मास्टर या पावर डारेक्टर से एडिट करते हैं दोस्तो अगर आप अपनी वीडियो को तीन चार पांच पार्ट में रिकोर्ड करते हैं तो काइन मास्टर या पावर डारेक्टर में हमें एडिट करने के लिए दो से ज़्यादा वीडियो लेयर यूज करने को नहीं मिलता है जिससे हम क्या है दो तीन बार में इंपोर्ट स्पोर्ट करके उसको सारे लेयर को यूज कर सकते हैं तो दोस्तो इसके लिए मैं आज आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको अपनी वीडियो एडिट करने में आधा टाइम लगेगा लब बहुत ही कम टाइम में एक अप्लिकेशन की जरूरत पड़ेगी आपको सीधा प्ले स्टोर पे चले जाना है और यहां पर आपको एक अप्लिकेशन सर्च कर लेना है इन्सूट इन्सूट यह अप्लिकेशन आपको सर्च कर लेना है यह पहला अप्लिकेशन है मैं इसको इसको डाउनलोड करके इस प्रिस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको सीधे चलो मैं इस अप्लीकेशन को कैसे यूद करते हैं वो आपको बता दे रहा हूं। सीधे आपको इस अप्लीकेशन पे जाना है। दोस्ते यहाँ पे आपको तीन उप्सन मिलेगा वीडियो फोटो कॉले। से अपको वीडियो लेड करना एं तो से पहला रहा हूं। यहाँ से आप इसको लेकर सकते हैं। जोरोत पड़े तो, मुझे crop नहीं करना, मैं खाली आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ इसको आपने सही करते हैं, इसके बात यहाँ प्लस पे फिर आपको click करना है और यहां पे दूसरा बीडियो layer इसको भी एड़ कर लेते हैं, इसके बाद फिर आपको यहाँ प्लस पर क्लिक करना है, और यह मैं कर ले रहा हूं, तीसरा लेयर, ऐसे आप 3, 4, 5, 6 जितने पार्ट में आपनी वीडियो को सूट करते हैं, उतना यहाँ से मर्ज कर सकते हैं, इसके बाद आपको यहाँ पर कई इसको यूज करना चाहें, तो आप यूज कर सकते हैं, नहीं यूज करना चाहें, तो कोई बात नहीं, उसके बाद आपको यहाँ सेफ पर सिंपली क्लिक करना है, अब फिस सेफ पर क्लिक कर देना है, उसके बाद यह आपको फोर्मेट बताएगा, कि आप कौन से फोर्मेट में अपने वीडियो को कनवर्ट करना चाहते हैं 1080 में भी कर सकते हैं 720 में कर रहा हूं इसलिए आपको कर देना है कुछ देर में ही यह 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 आगए इसको हम चिंपली हंटा देते हैं हां से यह कनवर्ट होना वीडियो चालो हो गई यह मुस्ति से एक य। मिनट का टाइम लगता है जैसे आपकी वीडियो की लंग थो उसी साब से इसमें टाइम लगता है इस सो परसंट होने के बाद आपकी गैलेरी में सेव हो जाएगी यह वन लेयर में सेव होगी गैलेरी में इसको आप काइन मास्टर आप और डारेक्टर में एक साथ इंपोर्ट करके एडिट कर सकते हैं चलो दोस्तों मैं आपको दिखाने के लिए कर आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएगा अगर अच्छी लगी है तो प्ली लाइक कर देना चलो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक थैंक्यू धन्यवाद